इस फिचर को यूज़ करके आप अपने आइडियास को इगदम बढ़िया तरीके से या फिर मानों अच्छे तरीके से रिपेजेंट कर सकते हो बेसिकली रेंडरिंग के लिए एक्स्टेयर द्रॉइंग और इंटेयर द्रॉइंग के ज़र्वत पड़ती है लेकिन आप विदाउट एक्स्टेयर और इंटेयर फाइल आप इस नेड़स को इदम बढ़िया तरीके से रिपेजन कर सकते हैं तो फिर चलिए शुरू करते हैं सबसे बेले विज्वालाइज में जाएए उसके बाद एनिमेशन पैनल लेकिन यहाँ पर अभी एनिमेशन पैनल एक्टिव नहीं है तो इससे एक्टिव करने के लिए सिम्प्ली क्लिक ओन राइट साइड ब्लाइंक एरिया देन शो पैनल देन एनिमेशन यहाँ पर अब अनिमेशन पैनल एक्टिव हो गया तो क्लिक ओन अनिमेशन मोशन पाथ लेकिन एक इससे आसन तरीके से आप इसे अन कर सक्ते हो लेकिन उसके लिए उटकार क्लासिक में जाना बढ़ेगा उत्तवाइब मुझा हित क्लासिक मोर्ट कि इन देर वीव मेन्यू अ है इससे आफ मोशन पाथ एनिमेशन है। इससे आप इससे उन कर सकते हो ynकिन इससे और एक आसान तरीका। त्थाईब a n एंटर इन कमण लाइन एए मतलब एप отв ऐप एफ एग आसान तरीका है यानिकी शोट कट पिप आप इससे मोशन पाथ एनिमेशन एक क्लिक में अन कर सकते हो अब कैमेर को गुमाने के लिए एक पाथ और एक टार्गेट की ज़़ोगे इसलिए हम पहले इसे ड्रॉ करने ते हुआ झाल इसे गवार्गेट की ज़़ोगें अना को है झाल झाल हाई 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 झाल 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 झाल